टो आपके अपने से चैनल स्टी विद् 애 क्याँ गया हेंसा तो सहाय बसुभी अब लीश्क कान से अटमगे अचीय तो मैस्त लीटि डालती है मेरा purpose मेरा purpose यह है कि मैं अपनी knowledge जितने भी knowledge में दूसरों को दे सकता हूँ जितना भी मैं दूसरों का बला कर सकता हूँ जितना भी दूसरे student को में समझा सकता हूँ आसानी से किसी भी subject के अंदर बस यही मेरा purpose है तो इसे purpose को लेकर मैं आया हूँ English, grammar, learning को लेकर तो इसमें एक होता है हमारा concept छोटा सा वही मैं discuss करूँगा उस topic का नाम है apostrophe तो apostrophe की बात करने वाले कि हूँ मारकर को पसंद नहीं पता नहीं apostrophe तो apostrophe होता क्या है देखिए आप यह दिखा होगा हूँ कि इस तरह से अगर हम कोई example लें आपने लिखा हूँ दिखा होगा कि यहाँ पर एक कॉमा लगाते हैं उपर और और नीचे एस लगा देते हैं तो इसी कोई कहता है apostrophe यह पूरा जो है apostrophe है तो apostrophe से हम किसी भी word को combine करके लिख सकते हैं जैसे समझे स्टार्टिंग से तो यह पहले बता दे हैं देखिया तो देखिये और आपको यह example लेता हूँ अगर मैं example लेता हूँ यह जो बिली है यह किस से समझ लेता है इस्टुडेंट से तो अगर मैं apostrophe में लिखना चाहूँ तो मैं क्या करूँगा यह लिखूँगा इस्टुडेंट्स कैट सिर्फ answer तो इतनी बड़ी बात को ना समझागर यह इससे समझनित है यह रिलेट कर रहा है इससे बस इस्टुडेंट्स कैट बस apostrophe में एक एस लगा दिया और कैट ठीक है तो बहुत बड़ी रूल बना दिया तो देखे इस्टुडेंट्स कैट यह बहुत सिंबल हो गया यह क्या है apostrophe से मनाया आपस्ट्रॉफी से एक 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 है तो अब यह बात आती इसके रूल क्या है किस तरह से बनता है यह यह सैंट इस तरह से बना apostrophe के दुआरा देखे जो इधर हमारा object है यह कुछ भी कह सकते हैं इधर जो हमारा subject होगा उसको पहले लाएंगे और जो इधर होगा subject उसको बाद में लाएंगे, बस बनिया, कितना simple rule लाएंगे, यली बाद वाले को पहले, और शुरुआ वाले को बाद में, बस देगे rule लिख लगा है, कितना अच्छे-अच्छे rule आते हैं नहीं बाद में, ये कहीं से पढ़ा थोड़ी है, तो अपने पास्टर गनाया भी, बाद वाले को पहले, और पहले वाले को बाद में, ठीक है, बस ये रियादत है, बाद वाले को पहले आएंगे, पहले वाले को बाद में लिख लगा है, ये rule यार रहना है, जैसे ये rule यार रखा, सारी question solve होते हैं देखे, example लेते हैं ठीक है, कोई another example ले लेते है This bag belongs to your mother तो यह जो bag यह यह आपकी mother से सम्मंदित है इसका मतलब क्या है your mother's, यानि क्या कि हमने बाद वाले subject को पहले लाए अब apostrophe का sign लगाएंगे apostrophe as bag यह अपकी मम्मी का bag है इसका मतलब यह, your mother's bag ठीक है, यहां तक समझ माँ गया है यानि बाद वाले को शुरू मे लाना है और शुरू वाले को बाद मे लाना है और बाद वाले को शुरू मे लाना है बस यह रूल यान रखना है इसके बाद कुछ नहीं है अब देखिए various type लेता है example सबसे maximum important rule क्या है कि apostrophe बन किसकिस के साथ सकता है बैई देखिए apostrophe सिर्फ living things के साथ ही बन सकता है living things living things का ही apostrophe बना सकते है sentence otherwise non living thing का नहीं बनेगा यह सिर्फ living things के लिए ही valid है जैसे the page is related to the book अब देखिए इसमें हमें बनाना के स्पैट भई हम क्या करते हैं बात बाले कोई तो पहले लाते हैं तो इस subject को देखना है यह living है या non living है तो यह पता चल गया भई non living non living है तो क्या इसका apostrophe बनेगा अगर हम यह रिख रेते हैं books books page तो यह क्या होगा गलत ठीक है ध्यान से समझते हैं तो ऐसे जो non living होते हैं उनका apostrophe नहीं बनता है उनको ऐसे ही लिखा देजिए या उनको short से short form में convert कर सकते हैं the page of the book off से भी जोड़ सकते हैं तो यह हमारा थोड़ा और simple हो गया इससे तो simple है नहीं offset तो यह कर सकते हैं apostrophe apply नहीं करेंगे non living में आगे देखिए तो जिदने भी singular होंगे आप उनके तो बना लेंगे भई मैं सिर्फ living thing की बात परूँ है जब apostrophe living thing का ही बन रहा है तो मैं living thing की बात परूँ है यसी बात तो singular के तो सभी example आपको पता है भाई मैंने अभी student का example लिया था the book is related to the student student's book तो student की किताब student यह हमारा living thing है खीक है इसका बन गया तो अभी तो हमारा क्या था singular singular की बात की थी हमने देखिए the book is related to the student खीक है तो यह पहली बात चेक करनी है पॉस्ट्रफी बनाने सब सब पहले यहां पर जो हमारा subject है last वाले कोई तो शिरू में लाते हैं पॉस्ट्रफी बनाने में यह तो यह जो last वाला है क्या यह living thing है हां तो है तो इसका बन सकता है students students book बन गया apostrophe बन गया अगर बात आई की book is related to the students बहुत सारे students से relate कर रही बोक तो क्या करेंगे देखिए यह क्या था singular singular का तो rule समझ में आ गया हुई अब plural की बात करते हैं अगर plural दे रखा हूं तो तो वो plural plural यह नहीं एक से ज़्यादा देखिए the book is related to the students students to the students ऐसा आ गया तो यह क्या है एक plural है plural है तो इसका apostrophe किस तरा चाइए बन तो सकता है ना क्योंकि लिवियंग इंग है लिविंग इंग का बन सकता है वो निविभिंग इंग किस तरह सबनेगा ठीक है, ऐसा बिल्कुन नहीं करना है, तो करना क्या है, हमें लिखना है, students, apostrophe लगाएंगे, और book, ठीक है, जब 2-2s एक साथ आजाएं, समझ जाएं, यह गड़बड़ है, तो 1s को सिर्फ हटा देना है, और हमारा जो बचेगा, वो answer होगा, तो यह सही है, उपर वा लगलत ह है, 2-2s एक साथ नहीं आ सकते, सिर्फ एक ही s आ सकता है, उसकी आगे apostrophe लगती है, जब plurals इस तरह के हो, जिसमें s से बनते हो, तो उनमें apostrophe का rule क्या है, 2-2s नहीं लगाएंगे, तिर्फ एक ही s लगाना है, और apostrophe लगा देनी है, आगे देखिए और example, प्लूल के बारे म समझ देजे, plural जब इस टाइप के हो, जिसमें सिर्फ s लगता है last way, तो तो वही rule apply करना है, जो मैंने बताया, double s नहीं आएगा, सिर्फ एक s को अड़ा देंगे, और apostrophe बन जाएगी, ठीक है, इसके बाद, अगर singular और plural इस तरह का हो, man और men, अब देखिए, इसमें किस तरह का सा apostrophe का इस्तेमाल करना है, example, singular का लिएता है, book is related to the man, तो यह singular है, तो क्या लिखें में सिर्फ, man's book, okay है, ठीक है, अब plural की बात आती है, book, example, book is, आपको दिख रहे साथ, book is related to the men, man, यह क्या है, plural, तो देखिए, man's book, आप यह लिखें कि man's book, ठीक है, तो क्या यह सही है, हाँ, यह सही है, क्यों, क्योंकि इसमें दो बार ऐसा आए क्या, नहीं आए न, तो यह सही है, इसी ही तरह से इसका apostrophe बनेगा, तो इस तरह के जो भी example हो, जिसमें दो ऐसा ना आए, plural बनने में, तो उसमें तो simple ऐसा ही बन जाएगा, जिसमें दो ऐसा आए, बस एक आए दा देना है, बाकि सिर्फ यही rule है, apostrophe का कोई भी कुश्या आएगा आप कर देंगे, और इसमें कुछ भी नहीं है, ठीक है, तो बस आपको देना है living thing हो, अगर डबल ऐसा है, तो एक asset आएगे, और अगर E वाले आए, इस तरह के, जिसमें S नहीं लगता है, plural में, तो क्या करेंगे, तो apostrophe का S लगाएंगे, बस यहीं करना है, तो दोस्तों आ प्राशा करता हूँ, आपको ये वीडियो पसंद आगे हूब, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए हो, तो मेरी वीडियो के लाइप, चैनल को सब्सक्राइब, और वीडियो को जाधे-जाधा शेयर करना ना भोले, शेयर करना बहुत ज़्याधा है, जितने जाधा students है, उन सभी को ये concept पहुचाना है मेरे target यही है English हो, Math हो Sanskrit भी मैंने वीडियो बनाई है आप उन्हें कुछ से भी देख सकते हैं Division आप सोची Division इतना छोटा concept है मैंने क्यों बनाया उसमें कुछ है उसमें कुछ ना कुछ है जो आपको समझना जरूरी है आप देख सकते हैं उस वीडियो को बहुत जादा मेरे important concept बताएं मुझे भी वो important लगता है Division में ऐसा क्या खास है आप देखिए उसको Thank you